Hey guys, welcome to my YouTube channel Gyaan IQ. So uh, मैं आपके लिए नया Recruitment नोटिफिकेशन लेकर आई हूँ जो यूपीएससी ने निकाला है NDA के लिए, यानी कि नेशनल डिफेंस एकेडमी के लिए। और इसमें टोटल पोस्ट जो है वो है 413, यानी कि 413 पोस्ट के लिए वैकेंसी एडवर्टाइज़ की गई है। इसमें Army की 208 पोस्ट है, Navy की 42 है और एयरफोर्स की 120 पोस्ट है। और इसमें जो आपकी क्वालिफिकेशन या एलिजिबिलिटी रहेगी वो होगी 12th pass. सो डिटेल में इस नोटिफिकेशन को देखेंगे हम आगे वीडियो में। सो, अगर आपको वैकेंसी से रिलेटेड कोई भी अपडेट चाहिए, सरकारी नौकरी से रिलेटेड कोई भी अपडेट चाहिए तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और साथ ही चैनल की जो playlist है उसको देखें, उसमें वैकेंसी से रिलेटेड एक प्रॉपर playlist मैंने बनाई है, तो वहाँ से आप वेरियस Vacancies के बारे में पता कर सकते हैं। सो गाइज़, चलिए देखते हैं कि डिटेल में कि क्या यूपीएससी का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है और क्या-क्या इसकी डिटेल्स हैं। सो, ये है इसका official notification Union Public Service Commission का, जो कि 16/6/2020 को निकाला गया है। और ये एग्जामिनेशन नोटिस नंबर आठ बाई दो हज़ार बीस है, NDA सेकेंड। सो यहाँ पे लास्ट डेट जो है इसकी एप्लीकेशन सबमिशन की वो 6 जुलाई है, जो मैंने अपने थंबनेल में भी डाला हुआ है। और साथ साथ आप यहाँ पर भी देख सकते हैं कि जो लास्ट डेट है ये है 6 जुलाई 2020। साथ ही साथ National Defence Academy and Naval Academy examination होगा और ये इस पर कंबाइंड एग्जाम होगा, इसके लिए कोई सेपरेट एग्जाम नहीं होगा because of COVID nineteen outbreak. और आपकी इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है U P S C dot government dot in से आप ये नोटिफिकेशन, ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं और इसको पढ़ सकते हैं। ये काफ़ी डिटेल में है, 40 पेज का लगभग ये नोटिफिकेशन है। और अगर आपको ज़्यादा अपडेट चाहिए तो आप नोटिफिकेशन जो है इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड करें और उसको अच्छे तरह से तरीके से देखें। कुछ मेन मेन चीज़ें मैं आपको बता देती हूँ इसके बारे में कि क्या इसकी एलिजिबिलिटी है और क्या इसका क्राइटेरिया रहेगा। तो चलिए देखते हैं कि क्या इसकी एलिजिबिलिटी है और क्या क्राइटेरिया है। सो एलिजिबिलिटी, आपको एलिजिबिलिटी के बारे में इंश्योर कर लेना है कि आप एलिजिबल हैं तभी आप फॉर्म भरें। अब Apply कर, कैसे करना है, आपको U P S C online dot N I C dot in पर जाना होगा, यानी कि U P S C online dot N I C dot in पर जाना होगा और वहाँ पर ऑनलाइन इसके लिए Apply करना पड़ेगा। उसके साथ ही देखिए NDA और एनए जो एग्ज़ाम है, नेशनल डिफेंस एकेडमी का जो एग्ज़ाम था वो बेसिकली नाइनटीन फोर टू थाउजेंड ट्वेंटी को होना था, लेकिन because of COVID nineteen outbreak वो जो है वो पोस्टपोन हो गया और अभी एग्ज़ाम जो है वो 6 सितंबर 2020 को होगा और अभी कंबाइंड एग्ज़ाम होगा। मतलब ये देखिए 6 सितंबर 2020 को ये कंबाइंड एग्ज़ाम होगा। सो ये आपको याद रखना है। उसके साथ ही आप इसमें और देख लीजिए आपको क्या क्या चीज़ें एग्जामिनेशन सेंटर पर लेकर जानी पड़ेगी, ये सब कुछ इसमें पूरा डिटेल में दिया हुआ है। लास्ट डेट 6 जुलाई है इसको भरने की, 6 बजे तक। उसके बाद online applications can be withdrawn from thirteen seven two thousand twenty to nineteen seven two thousand twenty, यानी कि तेरह जुलाई से नौ सॉरी तेरह जुलाई से उन्नीस जुलाई के बीच में आप विड्रॉ कर सकते हैं एप्लीकेशन को 6 बजे तक। उसके बाद जो एलिजिबल कैंडिडेट्स होंगे उनको ई एडमिट कार्ड इशू किया जाएगा।
Three weeks before the commencement of the examination, मतलब एग्ज़ाम होने से तीन हफ्ते पहले आपको एडमिट कार्ड जो है मिल जाएगा, वो भी आपको यूपीएससी की साइट पर मिलेगा। उसके बाद आप नेगेटिव मार्किंग है इसमें, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पेपर होगा। साथ ही गाइडेंस के लिए यहाँ पे कुछ टेलीफोन नंबर्स देख दिए गए हैं, आप देख सकते हैं स्क्रीन से। उसके बाद मोबाइल फ़ोन्स यहाँ पे बैंड होंगे इस एग्जामिनेशन में। साथ ही यहाँ पे देखिए ये है वैकेंसी की डिटेल्स। तो नेशनल डिफेंस एकेडमी की जो है वैकेंसी है उसमें टोटल जो है हमारे पास 413 पोस्ट है, ये आपको याद रखना है। और इसकी जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो 12th पास ही है, लेकिन उसमें भी साइंस का, जैसे कि अगर आप नेवी में अप्लाई करेंगे तो आपको साइंस कंपलसरी है। Centre of examination all over the India है, अगर आप कहीं भी सेंटर डालेंगे तो आपको वहीं एग्ज़ाम देने के लिए जाना पड़ेगा। अब देखिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन जो है, तो अगर आपको आर्मी की पोस्ट के लिए अप्लाई करना है तो आपको सिर्फ टेन प्लस टू होना चाहिए, यानी कि 12th पास होना चाहिए। लेकिन आपको अगर एयरफोर्स या नेवी में जाना है तो आपको इसके लिए साइंस बैकग्राउंड से जो है 12th पास होना चाहिए। इसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स आपके पास ज़रूर होना चाहिए। साथ ही इसमें फिजिकल स्टैंडर्ड्स भी हैं। इसके लिए candidate must be physically fit according to physical standards for admission to National Defence Academy and Naval Academy examination 2020 as per guidelines. तो जो भी अपेंडिक्स फोर में आपको गाइडलाइंस दी हुई है उसके अकॉर्डिंग आपको फिजिकल स्टैंडर्ड्स भी uh, पूरे करने होंगे। ये फ़ी पेमेंट के बारे में भी इसमें लिखा हुआ है प्रॉपर, कैसे अप्लाई किया है इसमें पूरा डिटेल में दिया हुआ है आपको कैसे कैसे अप्लाई करना है और क्या क्या आपको अप्लाई करने के लिए चाहिए। तो आप इस नोटिफिकेशन को U P S C dot government dot in से पूरा डिटेल में इसको देख सकते हैं, इस एडवर्टाइजमेंट को। तो ये काफ़ी अच्छा मौका है टेन प्लस टू के लिए, अगर वो नेवी, अगर वो इंडियन डिफेंस सर्विस को अगर वो ज्वाइन करना चाहते हैं तो उनके लिए काफ़ी अच्छा यहाँ पर प्रोसेस है। सो देखिए यहाँ पर जो टू स्टेज सिलेक्शन प्रोसेस होगा, यहाँ पर आपका आपका two stage selection process based on psychological aptitude test भी होगा, इसमें इंटेलिजेंट टेस्ट भी होगा। साथ ही इसमें एग्ज़ाम की स्कीम और देख लेते हैं हम। तो स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन क्या है इसमें कि आपका the subject of the written examination जो होगा और इसमें क्या क्या ड्यूरेशन रहेगी ये देखिए। इसमें जो सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स होगा बेसिकली, ये देखिए आप यहाँ से देख सकते हैं इसको। सो मैथ्स है, मैथ्स यहाँ पे कोड वन है और ये ढाई घंटे का होगा। साथ ही जनरल एलिबिलिटी एबिलिटी टेस्ट जो है वो भी ढाई घंटे का होगा। सो यहाँ पे आपके टोटल नंबर जो है यानी कि 900 होंगे। सो देखिए इसमें टेस्ट प्लस इंटरव्यू, टेस्ट और इंटरव्यू जो भी इसमें है दोनों का जो टोटल होगा वो 900 होगा। सो 900 मार्क्स का आपका पेपर होगा, तो आपको इसके लिए अच्छे से तैयारी करनी है अगर आपको ये जॉब चाहिए तो।
इसका पूरा जो syllabus है वो भी इसमें दिया हुआ है, क्या क्या आपको पूछा जाएगा, सारा syllabus इसमें है। तो ये काफ़ी लंबा नोटिफिकेशन है गाइस, और इसको आप देखिए जनरल नॉलेज के क्वेश्चंस भी इसमें होंगे, फिजिक्स होगी, केमिस्ट्री होगी, मैथ्स होगा, जनरल साइंस भी होगी, आपको साथ ही साथ फ्रीडम, हिस्ट्री, मूवमेंट्स, ज्योग्राफी सब के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो it's not an easy exam, आपको इसके लिए पूरी मेहनत करनी पड़ेगी। तो ये बेसिकली इसका डिटेल नोटिफिकेशन था। तो गाइज़ अगर आपको लगता है कि आप एलिजिबल हैं और Apply करना चाहते हैं तो आप ज़रूर इसमें Apply करें। और इसमें सिर्फ 12th क्वालिफिकेशन है, मतलब आपको सिर्फ 12th पास होना ज़रूरी है। अगर आप साइंस बैकग्राउंड से हैं तो आप Navy और Air Force में भी Apply कर सकते हैं। और अगर आप सिंपल 12th पास हैं फ्रॉम आर्ट साइड तो you can apply in army wing. So ये वीडियो थी इससे रिलेटेड। तो जो भी Apply करना चाहते हैं वो इस U P S C dot government dot in की साइट से जो है Apply कर सकते हैं। ये इसकी ऑफिशियल साइट है। सो गाइज़ आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वैकेंसी की अपडेट्स जानने के लिए ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको यहाँ पर वैकेंसी की सारी अपडेट्स मिलेंगी। And thank you for watching.